Hello friends, welcome to my channel. अगर आप LLB Sem 6 में हैं और आपको भी नहीं पता कि वाइवा में क्या करना होगा, किस तरह से अपने आप को रिप्रेजेंट करना होगा, वाइवा कितने मिनट तक लिया जाएगा और उसमें कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो आज हम इन सभी चीज़ों को डिटेल्स में जानने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, LLB Sem 6 में आपने कुछ दिनों पहले जर्नल लिखी होगी जो कि 200 मार्क्स की रहती है और 40 मार्क्स के वाइवा रहते हैं। तो फ्रेंड्स, अब देखते हैं वाइवा में आपको क्या पहन के जाना होगा। तो फ्रेंड्स, आपको ब्लैक एंड वाइट ही पहन के जाना रहेगा, उसके ऊपर कोट पहनने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ब्लैक पैंट और वाइट शर्ट ही पहननी है। साथ में आपको बेल्ट और आप वेल ग्रूम्ड होने चाहिए। अगर आप लड़की हो तो आपको ज़्यादा मेकअप करके नहीं जाना है, जैसे आप एक कॉर्पोरेट जॉब में इंटरव्यू देने जा रहे हो वैसे ही रेडी होके जाना है। फ्रेंड्स, अब देखते हैं वाइवा में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आपने जो 200 मार्क्स की जर्नल लिखी है, ज़्यादातर क्वेश्चंस उसी में से पूछे जाएंगे, पर ऐसा नहीं है कि बाहर के क्वेश्चंस नहीं आएंगे, वो आपको जर्नल के बाहर के क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। वाइवा में आ वो लोग ये चेक करना चाहते हैं कि आप रेगुलर कॉलेज गए हो कि नहीं, आपने लेक्चर्स अटेंड करे हैं कि नहीं, आपको लॉ के बारे में कितनी जानकारी है, आपने सच में किसी एडवोकेट के अंडर में इंटर्नशिप करी है कि नहीं, वो सब चेक करेंगे। अब देखते हैं मॉडल क्वेश्चंस की वाइवा में आखिर किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। Question 1, 7 lamps of advocacy बताइए, यानी कि वकीलातना 7 उद्दीपक जणाओ। क्वेश्चन 2, गुजरात के चीफ जस्टिस कौन है, यानी कि उनका नाम बताओ। Question 3, chief justice of India का नाम बताओ। क्वेश्चन 4, LLB का फुल फॉर्म क्या है। क्वेश्चन 5, तुम्हारे कॉलेज के प्रिंसिपल का नाम बताओ। Question 6, what is advocate on record, એટલે कि एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड શું છે। क्वेश्चन 7, अभी जो न्यू लॉज आए हैं उनके द्वारा किन लॉज को रिप्लेस किया गया है और वो नए लॉज का नाम बताओ। Question 8, what is professional ethics. Question 9, IPC section 498 क्या है उसके बारे में बताओ। क्वेश्चन 10, आपने LLB क्यों किया है। क्वेश्चन 11, क्या आप किसी भी कागज़ पर पेन से लिखकर उसकी नोटरी करवा सकते हो? अगर करवा सकते हो तो क्या वो लीगल होगा? क्वेश्चन 12, LLB और इंटीग्रेटेड LLB में क्या डिफरेंस है। क्वेश्चन 13, CrPC section 125 किस बारे में है। क्वेश्चन 14, अगर आपके साथ क्राइम अहमदाबाद में हुआ हो और आप राजस्थान में रहते हो तो आपको कहाँ पर क्राइम रजिस्टर कराना चाहिए। क्वेश्चन 15, इंडिया के सबसे पहले एडवोकेट कौन थे?
तो फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन देख के लग ही रहा होगा कि ये सब क्वेश्चंस कहाँ से आए। तो फ्रेंड्स, वाइवा में ऐसे ही होने वाला है। वाइवा के जो प्रोफेसर्स रहेंगे वो आपको कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन जो रहेंगे वो आपको आपने जो जर्नल लिखी होगी उसी में से आएंगे। तो फ्रेंड्स, वो अच्छे से याद कर लेना कि आपने अपनी जर्नल में क्या-क्या लिखा था। अब जानते हैं आपके वाइवा का टाइम कितना होगा। तो अगर लॉजिकली देखा जाए तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो एक टाइम स्लॉट्स के हिसाब से 39 है और जो टाइम है वो है ढाई घंटे का। तो फ्रेंड्स, इस हिसाब से एवरेजन आपका 3 से 4 मिनट तक ही वाइवा चलेगा, उससे ज़्यादा आपका वाइवा नहीं चलेगा। अब इतने टाइम में आपको वो 10-15 क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे, बट वो देखेंगे आपकी पर्सनालिटी, आपका कॉन्फिडेंस, आपका बिहेवियर, आप किस तरह से आंसर देते हो वो। अब वो आपका नॉलेज चेक नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी आप एग्जाम्स में अपना नॉलेज दिखा चुके होंगे। वाइवा में बस आपकी पर्सनालिटी ही चेक होगी कि अगर आप कोर्ट में अपीयर होते हो या किसी और फील्ड में जाते हो तो क्या आप कॉन्फिडेंटली अपने आप को रिप्रेजेंट कर पाते हो या नहीं। तो फ्रेंड्स, सेम 6 के सभी स्टूडेंट्स को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट और आप एडवोकेट बन के अच्छा नाम कमाओ, ऐसी मेरी शुभेच्छा है। और फ्रेंड्स, आप सभी मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हो जिसमें आपको लॉ के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम आईडी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।